केज्रिवाल जी को गिरफतार क्यों किया है केज्रिवाल जी को NDA के एक MP के ब्यान पर गिरफतार किया है उनका नाम है मगुंटा श्री निवासलू रेड़ी यानि MSR MSR आंद्र प्रदेश से NDA के एक सांसद है MSR ने ऐसा क्या ब्यान दिया जिससे आपके मुख्यमंत्री केज्रिवाल को गिरफतार कर लिया 17 सितंबर 2022 को MSR के ठिकानों पर ED की रेड हुई कि उनसे पूछा गया कि क्या वो कभी केज्रिवाल जी से मिले हैं उन्होंने कहा हाँ मैं 16 मार्च 2021 को केज्रिवाल जी से दिली सचिवाले में उनके दफ्तर में मिला था मैं दिल्ली में एक फैमिली चैरिटेबल ट्रस्ट खोलना चाहता था, उसके लिए दिल्ली के सी एम से जमीन के बारवें बात करने गया था केजरिवाल जी ने कहा, लैंड एलजी के पास है, एप्लिकेशन दे दो, हम देखते हैं, और कहकर चले गए एडी को MSR का जवाब पसंद ही नहीं आया, एडी ने कुछ दिन बाद MSR के बेटे रागव मगुंटा को ग्रफतार कर लिया, फिर से MSR के और ब्यान लिये गए, मगर वो अपना पहले वाला ब्यान ही धोराते रहे क्योंकि वही सच था, और उनके बेटे रागव रेडी की बेल खारीज होती रहे, इस दोरान सदमे से रागव की पतनी यानी MSR की पुत्रवदू ने आत्मत्या करने की कोशिश की, और उनकी बूरी मा बहुत बिमार हो ग उन्होंने अब कहा, 16 मार्च 2021 को मैं केजिवाल जी से मिलने गया था, मुश्किल से 4-5 मिनिट मुलाकात हुई, वहीं 10-12 लोग बैठे थे, मेरे कमरे में घुसते ही केजिवाल जी ने मुझसे कहा, कि दिल्ली में आप शराप का काम चुरू करो, बतले में आम आदमी करोर रुपिये दे दीजिए, केजिवाल जी से ये मेरी पहली और आखरी मुलाकात थी, इस ब्यान के बाद अगले ही दिन, MSR के बेटे रागव रेडी को एडी ने बेल दिल्वा दी, जाहिर है कि MSR का ये ब्यान जूटा है, वे खुद कह रहे हैं कि ये उनकी केजिवाल इसे पहली और आखरी मुलाकात थी, दस बारा लोग वहां बैठे थे, अगर किसी को किसी से पैसे मांगने भी थे, तो वह क्या कोई किसी अजनबी से पहली मुलाकात में ही, दस बारा लोगों के सामने इस तरह पैसे मांग लेगा, जाहिर है कि MSR के बेटे और परिवार को पांच महीने बूरी तरह परतारिद किया गया, इसलिए MSR ने अपने बेटे को बचाने के लिए जुटा बियान दिया, और इस बियान को देने के बाद दो दिन में ही MSR के बेटे को बेल मिल जाती है, इन सब बियानों से एक बात तो साफ हो गई, कि अपने बेटे को जेल स निकलवाने के लिए मैसार ने जूटा ब्यान दिया कोट ने भी केज्रिवाल जी को बेल देते हुए यही माना कि E.D. ने बेल का लॉलिपब देकर ब्यान लिया बिना किसी सबूत के आपके बेटे केज्रिवाल जी को एक गहरे राजनेतिक शड्यंत्र का शिकार बनाया गया वो एक समानने पढ़े लिखे देशभक्त और कटर इमानदार वेक्ति हैं यदि आज आप उनके साथ खड़े नहीं हुए तो इस देश में पढ़े लिखे इमानदार लोग कभी राजनीती में नहीं आएंगे क्या मोधी जी केज़िवाल जी के साथ ठीक कर रहे हैं इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि देश को पता चल सके कि मोधी जी कैसे EDCBI के जरिये एक गहरे राजनेतिक शड्यंत्र के तहत आपके केज़िवाल और आम आदमी पार्टी को खतम करना चाह रहे कि और एक पार्टी का रहे हैं